नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात करें राशिफल सितंबर माह के 2019 की, और यह राशिफल मून साइन बेस्ड है, अर्थात आपकी राशि कुंडली पर आधारित है। मैं कुंभ राशि के राशिफल की बात कर रहा हूं। सितंबर माह में कुंभ राशि को क्या मिलेगा, अच्छा या बुरा। ठीक, राशिफल का अर्थ यहाँ पर एक प्रकार से जनरल चीज़ है। ठीक, लोग बोलते हैं राम और रावण की भी एक ही राशि थी, लेकिन उनकी कुंडली तो अलग होगी, उनका समय काल तो अलग होगा, उनकी पृष्ठभूमि तो अलग होगी। एक ही समय, एक ही हॉस्पिटल में, एक ही एक ही वार्ड में यदि दो बच्चों का एक साथ में जन्म हो तो क्या उनका भाग्य सेम रहेगा? नहीं, क्योंकि जो उनके जीन्स हैं, जो उनके डीएनए हैं, जो उनका पारिवारिक पृष्ठभूमि है, एक व्यक्ति शायद खोमचे से स्टार्ट करेगा, एक आदमी फैक्ट्री से अपना कैरियर स्टार्ट करेगा। एक व्यक्ति के पिता साधारण पढ़े लिखे होंगे, एक व्यक्ति के पिता शायद शायद आईएएस ऑफिसर हो सकते हैं। उसका भी उसके व्यक्तित्व पर, उसके बचपन पर, उसकी स्टडी पर, उसके व्यक्तित्व के साथ में उसकी इमेजिनेशन पर, उसकी स्ट्रेंथ पर, मेंटल स्ट्रेंथ पर, इन सब पर असर पड़ेगा। तो असर की बात सिर्फ एक व्यक्ति के सिर्फ एक ही स्थिति से ही आप उसका जीवन नहीं आंक सकते कि राशि के आधार पर या कुंडली के आधार पर। बहुत से फैक्टर्स काम करेंगे और वो फैक्टर्स जब आप और हम बात करेंगे, आपकी जन्म कुंडली पर डिस्कस करेंगे, तब उनका निचोड़ निकाल पाएंगे कि आपके साथ में क्या वास्तव में घटित होने वाला है और आपको क्या करना चाहिए, कौन से कैरियर में जाना चाहिए, कौन से बिजनेस में जाना चाहिए, कौन से सेक्टर में स्टडी करनी चाहिए, चाहे आपकी संतान की कुंडली हो चाहे आपकी कुंडली हो। तो गेन के हिसाब से यह माह आपके लिए काफ़ी बेटर है। राशि से 11 शनि और फिर वापस शनि की दृष्टि लग्न पर है, राशि पर है, इसलिए राशि से 11 शनि बहुत ज़्यादा शुभ, बहुत ज़्यादा गेन देने वाला, सक्सेस देने वाला माना जाता है। तो 11 शनि आपकी राशि कुंडली में लग्न पर तो देखेगा ही देखेगा, फिफ्थ स्थान पर भी देखेगा, बुद्धि पर भी देखेगा और एट्थ हाउस में भी देखेगा। तो आपकी बुद्धि को भी बलवान बनाएगा, आपके लग्न अर्थात आपकी राशि को स्ट्रेंथ देगा, आप में कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। आप जो सोचेंगे उनमें आपको सक्सेस के साथ साथ ही आपका नेम और फेम भी साथ में जुड़ जाएगा। और शनि की आठवीं, शनि एट्थ हाउस को भी देखता है अपनी दसवीं दृष्टि से। इस सिचुएशन में जो कुछ भी आपके साथ नेगेटिव घटने वाला है उसको भी शनि जला देगा, उसको भी शनि आप तक वो स्थिति पहुंचने नहीं देगा। तो गेन के मामले में चाहे आप कुछ भी करते हैं, बिजनेस करते हैं या जॉब करते हैं, ये जो स्थिति है गेन वाली, ये आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगी इस September- 2019 के माह में। अब बात करते हैं वेल्थ की।
तो वेल्थ का अधिपति और गेन का अधिपति दोनों ही एक ही है, बृहस्पति, और बृहस्पति की दृष्टि सेकंड हाउस पर है। तो यहाँ पर वेल्थ को लेकर के, संपत्ति को लेकर के कोई भी समस्या नहीं है। उल्टा मैं ये बोल सकता हूँ इन्हांस हो सकती है, इंप्रूव हो सकती है। कोई उनको धन और संपत्ति मिल सकती है, चाहे वसीयत में मिले, चाहे बंटवारे में मिले, और चाहे प्रत्यक्ष संपत्ति का आपकी तरफ स्थानांतरण हो, ये सिचुएशन आ सकती है। यदि कोई व्यक्ति शेयर मार्केट में, कमोडिटी में, स्पेकुलेशन में इन्वॉल्व रहते हैं, उनका ये साइड में प्रोफेशन है, साइड में इनकम बढ़ाने का उनका जरिया है, तो वो टाइम पीरियड अच्छा है, उसमें आप गेन कर पाएंगे, उसमें आप जो भी एफर्ट करेंगे उसमें लॉसेज नहीं होंगे, उसमें इंप्रूवमेंट आ सकता है, पॉजिटिविटी आ सकती है, गेन हो सकता है। और ये अब आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस कैलकुलेशन से गेन की तरफ जाते हैं, क्योंकि आपके ऊपर हंड्रेड परसेंट डिपेंड करता है। टाइम पीरियड अच्छा है, लेकिन आपने जो सेक्टर्स चुने होंगे, क्योंकि सेक्टर्स भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, सेक्टर्स भी बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट वाले हैं, उनको भी देखना ज़रूरी है। आइए अब बात करते हैं अगले सेक्टर की, वो है आपका परिवार का सुख। तो परिवार का सुख है, वहाँ पे भी बृहस्पति की दृष्टि है, लेकिन उसका अधिपति शुक्र है। जो शुक्र इस समय शत्रु राशि में और आने वाले समय में 9 September- 2019 को वही शुक्र नेगेटिव हो जाएंगे, अर्थात नीच राशि में चले जाएंगे और राशि से एट्थ हाउस में भी चले जाएंगे। अर्थात यहाँ पर ये स्थिति आपके लिए वीक बोल सकता हूँ। यह स्थिति आपको नियंत्रित करनी पड़ेगी, क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि होने के बावजूद भी उस स्थान का अधिपति है वो कमज़ोर है या होने वाले समय में और वीक होने जा रहा है। अभी भी स्टार्टिंग में, माह के स्टार्टिंग में भी वीक है, क्योंकि शत्रु राशि में। तो जो कुछ भी जो कुछ भी घर की स्त्रियां हैं उनसे जहां तक हो सके आप वाद विवाद नहीं करें, चाहे माता जी है, चाहे आपकी बहन है, चाहे आपकी पत्नी है, जो भी घर के सदस्य हैं, क्योंकि सेवन क्योंकि फोर्थ हाउस का लॉर्ड शुक्र है, शुक्र का मतलब फीमेल जातक से जोड़ा जा सकता है। और जहाँ तक हो सके और भी कहीं जहाँ भी आपके वर्किंग प्लेटफॉर्म है, चाहे आपका ऑफिस है, चाहे आपकी जॉब है, चाहे आप अपने बिजनेस भी करते हैं, वहाँ पर भी आपने इस चीज़ को ध्यान रखना है कि जहाँ तक हो फीमेल से नहीं उलझना है। ये ध्यान रखेंगे तो काफ़ी बड़ी घटनाओं से आप बच भी सकते हैं, क्योंकि जो समस्याएं आ सकती है वो समस्या किस प्रकार की होगी वो आप मेरा मंतव्य समझ गए होंगे। अब बात करते हैं शिक्षा की। तो शिक्षा का जो स्वामी है आपकी राशि कुंडली से वह है बुध। तो बुध इस समय सूर्य के साथ में, सूर्य के साथ में बुध होने से बुध आदित्य योग होता है, वो कुंडली में बेटर है। और आने वाले समय में आता है टेन सितंबर से बुध उच्च राशि के हो जाएंगे, वहाँ से स्थिति और ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी कि शिक्षा के स्वामी उच्च राशि के होने से आपको इंप्रूवमेंट आएगा, आपको सक्सेस ज़्यादा मिलेगी। और हाँ, संतान के मामले में भी यह समय ठीक है, यह समय शुभ है। यदि कोई संतान का प्लान करना चाहते हैं, अपना परिवार को बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं, तो यह समय अच्छा है। साथ ही साथ जो शनि है वो साइंस का मालिक भी है, तो जिन व्यक्तियों को संतान नहीं होने से आईवीएफ कराने के बारे में डॉक्टर ने सलाह दी है वो इस समय का यूज़ कर सकते हैं उस प्रक्रिया के लिए। डॉक्टर से टाइम ले लीजिए। सितंबर माह के बारे में कोई भी कोई भी स्थिति, कोई भी डेट होती है वो ज़रूर आप देख लीजिए, और वो डेट 10 सितंबर के बाद में हो तो आपके लिए और ज़्यादा बेटर है। तो उस समय संतान का अधिपति जो बुध है वो भी उच्च राशि का होगा, शनि राशि से इलेवंथ है वो आपके लिए शुभ है, और शनि की दृष्टि कुंडली में फिफ्थ हाउस पर है। इस स्थिति को आप कैश कर सकते हैं, इस स्थिति का आप यूज़ कर सकते हैं, अपने जो भी आपकी इच्छा है आपकी कामना पूर्ति के लिए क्रियान्वित कर सकते हैं। तो शिक्षा शिक्षा के क्षेत्र में जो लोग भी मार्केटिंग से रिलेटेड, जो लोग गणित से संबंधित, इकोनॉमिक्स से संबंधित, कॉमर्स से संबंधित विद्यार्थी हैं, उनको ये समय बहुत ज़्यादा फलीभूत होगा, बहुत ज़्यादा अच्छा परिणाम देगा। जो लोग मार्केटिंग क्षेत्र में हैं अपनी और अपनी जॉब के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं, जॉब के लिए ट्राई करना चाहते हैं, यह समय उनके लिए भी बेटर है। जो एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो एग्ज़ाम देने के लिए भी यह समय उनके लिए अच्छा है। और स्पेशली जो एब्रॉड के लिए, चाहे चाहे टॉफल का एग्ज़ाम, आईफेल का एग्ज़ाम वगैरह जो भी देना चाहते हैं, यह समय उनके लिए अच्छा है। और सिचुएशन ऐसी है कि यदि आप वीज़ा के लिए ट्राई कर रहे हैं तब भी मैं आपको कहना चाहूँगा यह समय आपको सफलता दे सकता है। आपने अप्रोच भर करनी है, आपने ट्राई करनी है, जो सक्सेस है वो आपके दरवाजे पर नॉक कर रही है, आपको इतना बार जागना पड़ेगा। समय आपका साथ दे रहा है, आपको वो जो भी अवसर है वो आपने कैच करने पड़ेंगे, ये आपके ऊपर है। तो कर्म आपको करना पड़ेगा, सक्सेस आपको मिलने वाली है, ये मैं आपको बता सकता हूँ। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की, शत्रुओं की, रोग की, कर्ज की, इन सब बातों की। तो आपके सिक्स्थ हाउस पर सबसे पहले बृहस्पति की दृष्टि है, ये सबसे अच्छी स्थिति है। उसका स्वामी चंद्रमा है, जो चंद्रमा जो कि जो निरंतर बदलता रहता है, हर चौपन घंटे में अर्थात सवा दो दिन में चंद्रमा की पोजीशन चेंज हो जाती है। जब भी चंद्रमा आपकी राशि से, मतलब आपकी राशि का मतलब यहाँ पर है जो शनि की राशि है, कुंभ राशि है, कुंभ राशि वालों के लिए जब भी चंद्रमा वृष राशि का होगा, उच्च राशि का होगा, जब भी चंद्रमा कन्या राशि का होगा, जब भी चंद्रमा मकर राशि का होगा, उस समय आपको जरूर हेल्थ में तकलीफें ज़्यादा देखने को मिलेगी। अर्थात फोर्थ, एट्थ और ट्वेल्थ हाउस में जब जब भी आपकी राशि से चंद्रमा होगा आपको हेल्थ में तकलीफ करेगा, क्योंकि आपके स्वास्थ्य का जो स्वामी है, जो सिक्स्थ हाउस है, उसका स्वामी चंद्रमा है। और सिक्स्थ हाउस पे जो दृष्टि पड़ रही है वो दृष्टि बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है, बृहस्पति की उच्च राशि वहाँ पर है, इसलिए स्वास्थ्य से संबंधित ज़्यादा तकलीफें देखने का आपको मौका नहीं मिलेगा। और जो शत्रु है वो भी नियंत्रण में रहेंगे, वो भी काबू में हैं और काबू में रहेंगे, इसलिए उस ओर से आपको टेंशन करने की कोई आवश्यकता प्रतीत नहीं होती है।
अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। यहाँ पे जरूर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा, अपने ऊपर नियंत्रण करके रखना पड़ेगा, क्योंकि सूर्य सेवंथ हाउस में होने से वो गृह सुख को जलाने का काम करता है, गृह सुख में दुखी करने का काम करता है, गृह सुख को छीनने का काम करता है। सूर्य में सिर्फ और सिर्फ आग है। जिस व्यक्ति की कुंडली में भी, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, यदि सेवंथ हाउस में सूर्य है उसकी ज़िंदगी में गृह सुख से संबंधित समस्याएं जरूर आएंगी। जब भी कुंडली मिलाई जाती है सबसे पहले यही देखा जाता है कि एक व्यक्ति की कुंडली में सेवंथ हाउस में सूर्य है, दूसरे की कुंडली में भी वैसी ही सिचुएशन नहीं आ जाए। अगर वैसी सिचुएशन आ गई तो यह कंफर्म हो जाएगा कि वो शादी नहीं टिकेगी। तो कुंडली मिलाने का उद्देश्य यही होता है कि दोनों कुंडलियों में सामंजस्य ढूंढा जाए। अतः सबसे पहले आपने यदि कुछ ढूंढना है वो है स्वभाव, सेकंड मेंटेलिटी, थर्ड गृह सुख संतान सुख का अर्थ बृहस्पति है, फोर्थ दाम्पत्य सुख का अधिपति शुक्र है, और पांचवा सुख ढूंढना है आयु का सुख, उसके लिए आपकी जो जन्म कुंडली है उसमें एट्थ हाउस का लॉर्ड क्या कहता है। दोनों कुंडलियों में एडजस्टमेंट करना है। जो एक कुंडली में वीकनेस है वो दूसरी कुंडली में वीकनेस नहीं होनी चाहिए, और दूसरी कुंडली में जो वीकनेस है वो पहली कुंडली में नहीं होनी चाहिए। इस एडजस्टमेंट को कुंडली मिलाना बोलते हैं। सिर्फ और सिर्फ अठारह गुण मिल रहे हैं, बाईस गुण मिल रहे हैं, अट्ठाईस गुण मिल रहे हैं, मंगली कुंडली और नॉन मंगली कुंडली देखने पर से कुंडली मिलान नहीं होता है। वो आप भी तीस सेकंड में सीख सकते हैं, और आज की तारीख में ऐसी वेबसाइट्स है आप खुद अपना डाटा डाल करके मालूम कर सकते हैं। तो कहाँ ज्योतिषी की जरूरत है, कहाँ कोई एनालिसिस की जरूरत पड़ जाएगी, सिर्फ और सिर्फ इतना पर देखने से। ये कुंडली मिलाने का जो मैंने आपको फलसफा बतलाया है, ये मैंने आप प्रोसीजर बताया, ये काफ़ी विशाल है, काफ़ी वृहद है। इतना इजी कुंडली मिलाना नहीं है। दोनों कुंडलियों से कुंडली मिलाई जाती है, न कि सिर्फ और सिर्फ नक्षत्र मिलान होता है। इतना बस ध्यान रखिए। तो ये जो माह है, इस माह में आपने काफ़ी ध्यान रखना है, क्योंकि सूर्य आपकी राशि से सेवंथ हाउस में है, जो जो ग्रह सुख के लिए अच्छा नहीं है, अर्थात उसमें बिना फालतू की ईगो प्रॉब्लम बढ़ेगी, बिना फालतू का डोमिनेशन बढ़ेगा, मैं सही हूँ ये विचारधारा आपके ऊपर आएगी, आपके जीवन साथी के ऊपर आएगी, जिससे आप परेशान होंगे। सेवंथ हाउस में मंगल है, सूर्य और मंगल दोनों मैनेजमेंट के हैं, सूर्य और मंगल दोनों अग्नि तत्व प्रधान हैं, दोनों गर्म ग्रह हैं। तो मंगल वहाँ वहाँ सेवंथ हाउस में होकर के आवेशी, क्रोधी, जोश, जुनून ये सब चीज़ देगा। तो जो चीज़ नहीं बोलनी चाहिए वो भी बोल करके, वो भी सुन करके आप परेशान हो सकते हैं। इसलिए जहाँ तक हो वाद विवाद को छेड़ने का प्रयास नहीं करें। सेवंथ हाउस में शुक्र है, शुक्र सेवंथ हाउस में एक प्रकार से कारको भावनाशय का सिद्धांत एक काम करता है। जिस भाव का कारक है उस भाव में बैठ करके उस सुख की हानि करता है। हम ये बात राशि कुंडली से कह रहे हैं, और सेम चीज आपको लग्न कुंडली से भी देखनी चाहिए, उससे भी आपको भान हो जाएगा। जो भी कुंडली में, जिस भी कुंडली में सेवंथ हाउस में शुक्र है उसको भी गृह सुख में कोई न कोई समस्या है। बहुत बिरले ही होंगे जिनको सेवंथ हाउस में सूर्य होने से, सेवंथ हाउस में शुक्र होने से कोई प्रॉब्लम ना हो।
ये जो दो ग्रह हैं ये सेवंथ हाउस में समस्याओं की जड़ है। अतः जो इस समय स्थिति चल रही है उसमें चाहे आप प्रेम संबंध में हैं, चाहे आप रिलेशन में हैं, अटैचमेंट में हैं या विवाहित हैं, आपको अपने जीवन साथी के ऊपर काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा, उनके मनोभावों को समझना पड़ेगा। जहाँ तक हो सकता है आप कलह से दूर रहें, मन मुटाव से दूर रहें, जो भी उनकी छोटी बड़ी आवश्यकता है उनको उनको पूरा करते रहें, ठीक है। उनकी छोटी बड़ी जो भी तकलीफ़ है उनके बारे में आप विचार करें, उनसे डिस्कस करें, ताकि ये स्थिति है, ये जो समय है ये निकल जाए। क्योंकि आने वाला समय शुक्र नीच राशि का होने वाला है नाइन सितंबर से, तब उनके स्वास्थ्य को लेकर के भी तकलीफ हो सकती है। इसलिए इस सेक्टर में आपने ज़रूर से ज़्यादा सावधान रहना है और अपने धैर्य का हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। अब बात करेंगे कैरियर की, अर्थात टेंथ हाउस की। तो टेंथ हाउस का स्वामी मंगल है। इस समय वो मंगल केंद्र में अर्थात सेवंथ हाउस में है और उसकी पूर्ण दृष्टि कुंडली में, राशि कुंडली में टेंथ हाउस पर है, लग्न पर है और साथ ही साथ सेकंड हाउस पर है। राशि से ग्यारहवां शनि आपको सक्सेस देगा। इसलिए जो कुछ भी आप करना चाहते हैं इस समय वो आपके लिए बेटर योजनाएं बनाने का समय है, क्योंकि आगे आने वाले समय में फिफ्थ नवंबर 2019 को बृहस्पति अपनी राशि से अगले हिस्से में पहुंच करके आपको ज़बरदस्त सक्सेस देने वाला है। अनएक्सपेक्टेड गेन की स्थिति में आप पहुंचने वाले हैं। तो योजनाएं जब अभी बनाएंगे और उन पर क्रियान्वयन करेंगे तब आगे जा करके वो फायदेमंद स्थिति में पहुंचेगा। तो आपने अभी से ही कमर कस लेनी है, आगे वाले समय को भान करके, जान करके आपने प्लानिंग करना है। और जो प्लानिंग करता है, जो समय को पहले जान लेता है, वही व्यक्ति अग्रणी हो जाता है, वही व्यक्ति लीडर बन जाता है। और जो सबसे पहले काम स्टार्ट करते हैं वही सबसे ज़्यादा गेन पाते हैं, उनसे इंडस्ट्री पहचानी जाती है, वो आइकन बन जाते हैं इंडस्ट्री के। तो ये समय है, ये समय को आपने यूज़ करना है। जो जॉब करते हैं उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है प्लानिंग करने का, जॉब स्विच ओवर करने का या अपना खुद का बिजनेस बढ़ाने का। ठीक, ये यदि आपके दिमाग में मुझे बिजनेस करना है, अब जॉब बहुत हो गया, तो ये सही समय है, आपने अप्रोच करनी चाहिए। और आपकी राशि का अधिपति ही शनि है, तो शनि की साढ़े सात स्टार्ट हो जाने वाली 24 जनवरी 2020 से वो आपको हार्म नहीं कर पाएगी, आपको ज़्यादा तकलीफ नहीं हो पाएगी, क्योंकि यहाँ पे शनि स्वयं की राशि में आएगा। अब आपकी जन्म कुंडली में शनि नीच राशि के हैं या शनि बहुत कम डिग्री के हैं, वो एक दूसरी बात है। उसके लिए आपने कोई विद्वान ज्योतिषी से मिल करके डिस्कस करना है, उनसे सलाह करनी है कि आने वाला समय आपका कैसा होने वाला है। लेकिन राशि कुंडली से मैं ये बोल सकता हूं कि आगे आने वाला समय इससे ज़्यादा बेटर है, इससे ज़्यादा कंफर्टेबल है। जो लोग भी metal, medicine, chemical, petroleum product, service providing industry, agency business, commission and brokerage, scrap, transport, any type of machinery, any type of manufacturing, जो शनि के बिजनेस हैं, जो शनि के सेक्टर्स हैं, उनमें काम करते हैं, उनके लिए टाइम पीरियड बहुत अच्छा है। यदि आप एक्सपांशन करना चाहते हैं, कोई और फैक्ट्री खोलना चाहते हैं, यदि ब्रांचेस को बढ़ाना चाहते हैं, अपने आप को बड़ा करना चाहते हैं, तो ये सही समय है, आपने आगे बढ़ना चाहिए।
और जो व्यक्ति जॉब कर रहे हैं, यदि इन्हीं सेक्टर में जॉब कर रहे हैं तो उनके लिए टाइम पीरियड अच्छा है। और जो व्यक्ति मंगल के सेक्टर में जॉब कर रहे हैं, अर्थात जो व्यक्ति land and building, building material, construction, hotel restaurant, eatable goods, mining and herbal product, electrical goods, home appliances, in sector में काम कर रहे हैं, उन व्यक्तियों को भी इस समय गेन का गेन का मुंह देखना नसीब हो सकता है, सक्सेस का मुंह देखना नसीब हो सकता है। आपका समय बहुत अच्छा है, आपने कमर कस के इस समय का फ़ायदा उठाना चाहिए। कोई भी बिना संकोच किए आप आगे बढ़िए, समय आपको साथ दे रहा है, किस्मत आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार है। अब बात करते हैं ट्रैवलिंग की। तो ट्रैवलिंग का अधिपति इस समय अपने से ट्वेल्थ हाउस में, चाहे राशि का अधिपति इलेवेंथ हाउस में, उसके बावजूद भी ट्रैवल की जब बात करेंगे तो शनि अपने से ट्वेल्थ हाउस में है। ठीक, यदि आप साउथ की यात्रा करते हैं, जहां आप रह रहे हैं वहां से साउथ की तरफ करते हैं तो आपको सपोर्ट हासिल होगा। यदि यात्रा करनी है तो पश्चिमी देशों की यात्रा करें या पश्चिम अपने राशि से, अपने जन्म स्थान से पश्चिम की तरफ जाएं तो भी आपको सपोर्ट हासिल होगा। फिर भी यह जो समय है, यह समय में यात्राओं को टाल सकें तो अच्छा है, क्योंकि इस समय जो सिचुएशन है, मंगल जो ही राशि चेंज करेगा एट्थ हाउस में चला जाएगा, राशि से एट्थ हाउस में चला जाएगा। शुक्र है, वो शुक्र आपके भाग्य का स्वामी होकर के नेगेटिव होने जा रहा है, लेकिन वो 3 अक्टूबर तक ही नेगेटिव रहेगा। इसे 3 अक्टूबर के बाद में जो भी यात्रा करना चाहें कोई समस्या नहीं है। इस समय काल में यदि बहुत ज़्यादा जरूरी है तो आप यात्राएं कर सकते हैं। अब बात करते हैं उपायों की। तो उपाय कोई आपकी राशि कुंडली के लिए कोई भी ज़्यादा उपाय की आवश्यकता नहीं है, सब कुछ आपके लिए बेटर है। फिर भी जीवन में आपने भाग्य, अपना कर्म और अपना जीवन, इन सबको बलवान बनाने के लिए हीरा, पन्ना, नीलम, रत्न या उपरत्न, इसका एक साथ लॉकेट बना करके पहन सकते हैं, जिसको हम ज्योतिष की भाषा में भाग्यवृद्धि लॉकेट बोल सकते हैं। क्योंकि बुद्धि, भाग्य और कर्म ये अगर जुड़ जाए तो आदमी हर स्थिति से फाइट कर सकता है, हर परिस्थिति से लड़ सकता है। शनि से संबंधित उपाय की क्या कोई आवश्यकता नहीं है। फिर भी आने वाले समय में जब शनि की साढ़े साती स्टार्ट हो जाएगी, आप हर तरफ से सुनेंगे शनि की साढ़े साती है, उससे पहले ही आप उपाय आरंभ कर दीजिए, अतः शनि स्तोत्र का पाठ आरंभ कर दीजिए। जहाँ तो को ब्लैक कलर के जो भी कपड़े हैं वो अवॉइड कीजिए, ड्रेसअप मत कीजिए। और जिन व्यक्तियों को हेल्थ में तकलीफ आएगी वो पर्सन शिव पूजा उपासना कर सकते हैं, मां मृत्युंजय कवच धारण कर सकते हैं, मां मृत्युंजय मंत्र का जाप कर सकते हैं। जो भी व्यक्ति अपने गृहस्थ सुख में समस्याओं से परेशान रहेंगे, जैसा कि मैंने अभी बतलाया है, वो व्यक्ति स्पेशली सूर्य को अर्घ दें, क्योंकि सेवंथ हाउस का लॉर्ड सूर्य है, सूर्य को अर्घ देंगे, उनसे उनको राहत मिलेगी। अपनी राशि का पिरामिड अपने बेड के पास में साइड टेबल पर रखें, उनसे आपको माइंड, बॉडी और सोल तीनों चीज़ टोनअप होगी। तो आपके जीवन में जो नेगेटिविटी आने वाली है, जो आप व्यर्थ के आरोपों से एक दूसरे से फाइट करेंगे, एक दूसरे से मुंह मोड़ेंगे, उससे अच्छा है कि उनका निराकरण हो, वो स्थितियां कंट्रोल में आ जाए, नियंत्रण में आ जाए।
तो आज बस इतना ही। इस माह राशिफल के बारे में आपके क्या विचार हैं कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का, अपने पूरे परिवार का ख्याल रखें। नमस्कार।